अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel. आज हम मैस कम्युनिकेशन की ही एक theory diffusion of innovation theory को डिस्कस करेंगे। जब हम किसी थ्योरी को डिस्कस करते हैं तो उसके नाम से पता चल रहा होता है कि थ्योरी किससे मुतल्लिक है। तो डिफ्यूजन ऑफ इनोवेशन के नाम से ही पता चल रहा है कि थ्योरी किसके मुतल्लिक है। इस थ्योरी में दो लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहे हैं, एक डिफ्यूजन और दूसरा इनोवेशन। तो डिफ्यूजन का मतलब है स्प्रेड आउट करना और इनोवेशन का मतलब है कोई नया आइडिया, प्रैक्टिस, चेंज या कोई भी नई चीज़ या नया बदलाव आता है सोसाइटी में तो उसे हम कहते हैं इनोवेशन। कोई नया इनोवेशन होता है तो उसे इनोवेशन कहते हैं और जो उसे स्प्रेड आउट किया जाता है, मतलब उस इनोवेशन को जिन जिन तक पहुंचाया जाता है उसे डिफ्यूजन कहते हैं। किसी भी नई इनोवेशन को, नए आइडिया को, प्रैक्टिस को लोगों तक पहुंचाना डिफ्यूजन कहलाता है। तो अभी हमने पढ़ा है डिफ्यूजन का और इनोवेशन का मतलब। अब हम देखते हैं diffusion of innovation theory क्या होती है। तो diffusion of innovation theory क्या करती है, एनालाइज करती है कि कैसे सोशल मेंबर्स होते हैं, जो सोशल मेंबर होते हैं वो न्यू इनोवेशंस को, आइडियाज़ को अडॉप्ट करते हैं और किस तरह जो होते हैं वो डिसीजन बनाते हैं इनकी तरफ, मतलब कि किस तरह वो डिसाइड करते हैं कि उन्हें नई जो इनोवेशन है उन्हें किस तरह अडॉप्ट करना है। तो इन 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 जो सबको करने का काम होता है, जो इन इनोवेशंस को करने का काम होता है वो मैस मीडिया और इंटरपर्सनल चैनल के ज़रिए होता है, इसमें इन्वॉल्व होते हैं। मिसाल के तौर पे कोई आपने लोगों तक बात पहुंचानी है तो उसके लिए किसी मैस मीडिया की, किसी मैस की ज़रूरत होती है, किसी मीडिया की ज़रूरत पड़ती है। एक आवाम तक आपने बात पहुंचानी है किसी भी चैनल के थ्रू या इंटरपर्सनल चैनल के थ्रू, तो ये दोनों इसमें इन्वॉल्व होते हैं। ये जो थ्योरी है वो ज़्यादा ह्यूमन कैपिटल पे लाई करती है। उसके बाद according to the theory innovation should be widely adopted in order to attain development and sustainability. इसका मतलब है कि इस थ्योरी के मुताबिक इनोवेशन आपको अडॉप्ट करनी चाहिए ताकि सोसाइटी की डेवलपमेंट हो और एक सस्टेनेबिलिटी आए। तो इनोवेशन इसका मतलब है अच्छे होते हैं। उसके बाद है diffusion of innovation explain the rate at which the new ideas and technology spread. Innovation क्या, डिफ्यूजन ऑफ इनोवेशन क्या करती है, एक्सप्लेन करती है रेट के जिसके ज़रिए वो रेट एक्सप्लेन करती है कि किस तरह जो न्यू आइडियाज़ और टेक्नोलॉजी हैं वो स्प्रेड आउट हो रहे हैं। The diffusion of innovation theory है वो बेस करती है कंज्यूमर्स पे कि किस तरह एक नए नए प्रोडक्ट को या सर्विस को जो कंज्यूमर है वो लाइक कर रहे हैं, किस तरह से वो कितने लोगों की रीच हुई है अब तक। इस तरह ये सारा जो प्रोसीजर है, जो रेट है वो डिफ्यूजन ऑफ इनोवेशन के ज़रिए चेक किया जाता है। नेक्स्ट देखें introduction. Diffusion of innovation theory को रॉगर्ट सॉरी एवर्ट रोगर एवर्ट रोगर ने जो एक्सप्लेन किया था 1962 में, एक बुक थी आई थी इसकी डिफ्यूजन ऑफ इनोवेशन, इसमें उन्होंने Diffusion of innovation के बारे में बताया था और जो जिसकी हम बात कर रहे हैं एवर्ट रोगर, वो अमेरिकन कम्युनिकेशन थ्योरिस्ट थे और सोशियोलॉजिस्ट थे और जो पैदा हुए थे एक, एक कैरोल में और Iowa in this in his family farm. उसके बाद इनकी 1931 में इनकी बर्थ हुई थी और 2004 में डेथ हो गई थी। और ये क्या थे? ये रिसर्चर भी थे, प्रोफेसर भी थे, एडवाइज़र भी थे और फॉर्मर एडिटर थे न्यूज़पेपर के और रिपोर्टर भी थे, ठीक है। और इनकी बुक में Diffusion of innovation, जो मैंने पहले भी बताया कि इनकी बुक में Diffusion of innovation थी, उसमें Diffusion of innovation theory के बारे में बताया गया था। इसने बताया था कि किस तरह आइडियाज़ और innovation spread out होते हैं पॉपुलेशन में। और मज़ीद इसने कहा कि सोशल सिस्टम में जो innovation है वो कम्युनिकेट होती है by the process of diffusion. Next Evert Roger ने Elements बताए Diffusion of innovation के कि इन चार Elements का होना जो है ना Diffusion of innovation के लिए ज़रूरी है। इन ये चार Elements होंगे तो आप क्या कर सकते हैं, आप Diffusion of innovation कर सकते हैं। और मज़ीद ये कहा कि ये एलिमेंट होंगे तो आप अपना मैसेज लोगों तक पहुंचा सकेंगे। तो सबसे पहले आता है innovation. आपके पास आइडिया ही नहीं होगा तो आप स्प्रेड आउट क्या करोगे, ठीक है। तो innovation क्या है? Innovation एक आइडिया, प्रैक्टिस या ऑब्जेक्ट है जो एक नई चीज़ है, ठीक है, जो नई चीज़ आई है किसी इंडिविजुअल के ज़रिए सोसाइटी में, तो उसे क्या कहते हैं हम? Innovation कहते हैं। उसके बाद है, सबसे पहले आपके पास आ गई innovation जिसे आपने स्प्रेड आउट करना है। उसके बाद है कम्युनिकेशन चैनल। Innovation को किस चैनल के ज़रिए स्प्रेड आउट करना है, मतलब डिफ्यूज़ करना है। तो आपके पास क्या होगा, मैसेज आ गया, ठीक है, लेकिन अब डिफ्यूज़ करने के लिए कम्युनिकेशन चैनल की ज़रूरत होगी, ठीक है। तो कम्युनिकेशन चैनल जो होता है क्या करता है, ये ए, एक इंसान से, एक इंडिविजुअल से मैसेज रिसीव करता है और दूसरे मैसेज तक, दूसरे इंडिविजुअल तक पहुंचाता है। तो ये होता है चैनल ऑफ कम्युनिकेशन के ज़रिए कि जो innovation है वो लोगों के दरमियान में फैलती है, पॉपुलेशन में, पूरी पॉपुलेशन में जो होती है वो स्प्रेड आउट होती है। तो ये कम्युनिकेशन चैनल में आपका मुंह भी आ सकता है, जिस तरह के आप अपने ज़ुबान से बात करके इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन कर सकते हैं, फेस टू फेस किसी इंसान के सामने बैठ के उससे बात कर सकते हैं। इसमें मोबाइल फ़ोन आ जाता है, एसएमएस के ज़रिए, टेक्स्ट मैसेज के ज़रिए, किसी भी फॉर्म में ये कम्युनिकेशन चैनल हो सकता है। नेक्स्ट आ गया टाइम।
कोई भी डिफ्यूजन हो तो इसे अडॉप्ट करने में लोगों ने कितना टाइम लिया, इसे कहते हैं, ये इस ये एलिमेंट ये बताता है कि जो डिफ्यूजन हो रही है उससे अडॉप्ट करने में लोगों ने कितना टाइम लिया है। फॉर एग्जांपल मोबाइल फ़ोन जब मार्केट में आया तो लोगों में स्प्रेड आउट होने में, कौन दुनिया के कोने कोने में जाने में उसने कितना टाइम लिया, ये जो टाइम है, ये जो ड्यूरेशन है, वो ऐसे वो इस एलिमेंट में बताएंगे, ठीक है। उसके बाद है सोशल सिस्टम। तो एक सोसाइटी होती है जिसमें मतलब एक सोसाइटी में ग्रुप होते हैं, कुछ ग्रुप्स होते हैं, कुछ ग्रुप्स बन जाते हैं। सोसाइटी सोशल सिस्टम में ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं, ठीक है। नेटवर्क होता है, एक नेटवर्क होता है जो मिलके क्या करता है, जिसमें तमाम कंपोनेंट्स मौजूद होते हैं, जैसे कि religion, institutions, group of people. तो इसे कहते हैं सोशल सिस्टम, ठीक है, जिसमें तमाम जो कंस्ट्रक्ट हैं वो होते हैं, तमाम कंपोनेंट होते हैं, तो उसे कहते हैं सोशल सिस्टम। नेक्स्ट रॉगर्स ने बताया कि थ्री वेज होते हैं जिसके ज़रिए जो होता है इंडिविजुअल क्या करता है, वो डिसीजन करता है, डिसीजन लेता है अपने मुतल्लिक, ठीक है। एक उसने बताया ऑप्शनल, एक कलेक्टिव और एक अथॉरिटी। तो रोगर्स ने कहा कि जो लोगों की थिंकिंग होती है वो अलग अलग होती है, हर किसी का जो सोचने का स्टाइल है, कॉग्निशन प्रोसेस हर किसी का डिफरेंस होता है, डिफरेंट होता है। तो वो किस तरह से काम करता है, किस तरह से वो वर्क करता है। तो सबसे पहले ऑप्शनल आता है। ऑप्शनल वो अपने आप की इनोवेशन का जो डिसीजन बनाता है और ख़ुद ही उसे इम्प्लीमेंट करता है। और जो कलेक्टिव होते हैं वो डिसीजन डिसीजन लेता है और वो जो डिसीजन होता है वो सबका होता है। The decision made by all individual in the social system. Decision होता है और वो सबका होता है। उसके बाद है अथॉरिटी। जो अथॉराइज पीपल होते हैं वही आइडिया बनाते हैं, वही डिसीजन लेते हैं और वही इम्प्लीमेंट करते हैं। नेक्स्ट है mechanism of diffusion of innovation theory. तो मैकेनिज़्म में सबसे पहले आ जाता है नॉलेज। तो एक इंडिविजुअल है, अगर उसके पास नॉलेज नहीं होगा तो वो इनोवेशन को एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा। उसे इसके बारे में नॉलेज नहीं होगा, ना उसे उसके फ़ायदे पता होंगे, ना उसके नुकसान पता होंगे, तो वो क्या करेगा, उसमें इंटरेस्ट शो नहीं करवाएगा। और अगर उसके पास नॉलेज होगा, वो उसे जानेगा, जानने की कोशिश करेगा और देखेगा कि इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसानात हैं, पॉजिटिव इमेजेस क्या हैं, नेगेटिव इमेज देखेगा और क्या करेगा, न्यू इनोवेशन को अडॉप्ट कर लेगा। तो सबसे पहले नॉलेज का होना न्यू इनोवेशन को क्या करने के लिए, डिफ्यूज़ करने के लिए जो नॉलेज का होना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले नॉलेज, उसके बाद आता है परसुएशन। परसुएशन में क्या होता है, एक इंडिविजुअल को जब नॉलेज होगा, ठीक है, तो वो जब नॉलेज होगा वो उसके बारे में जानेगा तो क्या करेगा, इंटरेस्ट शो करवाएगा। जब न्यू इनोवेशन के बारे में इंटरेस्ट शो करवाएगा तो उसे मज़ीद मज़ीद जानने की कोशिश करेगा और मज़ीद जो इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में इकट्ठी करने की कोशिश करेगा।
ठीक है, अब वो इसने पहले उसके पास नॉलेज था, उसने परसुएट किया उसे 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 परसुएशन मिली, उसके बाद उसने क्या किया, डिसीजन लिया। अब क्या करेगा इस स्टेज में जो इंडिविजुअल है वो एनालाइज करेगा पॉजिटिव और नेगेटिव इफ़ेक्ट इनोवेशन के जो पॉजिटिव और नेगेटिव इफ़ेक्ट है उनको एनालाइज करेगा और डिसाइड करेगा आया कि वो इसको रिजेक्ट करे या एक्सेप्ट करे। तो रॉजर्स ने कहा कि ये बहुत ही मुश्किल जो है ना ये स्टेज होती है इनोवेशन की। उसके बाद डिसीजन के बाद करेगा इम्प्लीमेंटेशन होगी। इम्प्लीमेंटेशन होगी, इसमें जो इंडिविजुअल है वो एफर्ट करेगा, एफर्ट करेगा और आइडेंटिफाई करेगा डिपेंडेंस ऑफ the innovation, कि जो इनोवेशन है उसकी डिपेंडेंस कैसी हो रही है उसके ऊपर, उसके ऊपर उसकी डिपेंडेंस कैसी हो रही है, और मज़ीद इंफॉर्मेशन इकट्ठी करेगा और उसके जो यूज़ हो रहा है, जो कितना उस इनोवेशन का यूज़ हो रहा है वो देखेगा और फिर फ्यूचर के बारे में सोचेगा कि आया कि उसने उसे अपने पास रखना है उस इनोवेशन को, मतलब उसे अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करना है या नहीं करना। उसके बाद कंफर्मेशन, इसमें जो इंडिविजुअल होता है वो कंफर्म कर लेता है, फाइनलाइज कर लेता है अपना डिसीजन को और उसे इनोवेशन को फुल पोटेंशियल के साथ क्या करता है, इस्तेमाल करना शुरू कर देता है। उसके बाद आ जाती हैं एडॉप्टर categories. जब कोई नई इनोवेशन होती है, ठीक है, तो ऐसा तो नहीं ना होता कि सारे एक ही बार उसे अडॉप्ट कर लेते हैं, ठीक है, वो मुख्तलिफ़ categories होती हैं लोगों की, सबका माइंडसेट अलहदा अलहदा होता है, ठीक है। तो सबसे पहले अडॉप्टर की categories देखें तो सबसे पहले आता है इनोवेटर्स। इनोवेटर्स वो होते हैं जो सबसे पहले इनोवेशन आते ही क्या करते हैं, अडॉप्ट कर लेते हैं, ठीक है, मतलब characterize by those who want to be the first to try the innovation. First होते हैं जो सबसे पहले इनोवेशन को ट्राई करते हैं। उसके बाद आता है अर्ली अडॉप्टर। वो होते हैं जो जो ये चेंज आया है उसे आराम से कबूल कर लेते हैं और जो न्यू आइडिया, प्रैक्टिस या कोई भी चेंज या कोई भी सोसाइटी में बदलाव आया उसे क्या करते हैं, आराम से बिल्कुल सुकून के साथ एक्सेप्ट कर लेते हैं, उन्हें कहते हैं अर्ली अडॉप्टर्स। उसके बाद आता है अर्ली मेजोरिटी। ये वो होते हैं जो न्यू इनोवेशन को अडॉप्ट करते हैं लेकिन जो क्या, लेकिन बहुत एवरेज पर्सन के सामने, बहुत एवरेज, सबके सामने नहीं, बहुत एवरेज पर्सन के सामने अडॉप्ट करते हैं और फिर मज़ीद एविडेंस लेते हैं इनके बारे में और फिर फिर डिसाइड करते हैं कि वो इस कैटेगरी को अडॉप्ट करेंगे या नहीं करेंगे। Characterize by those who adopt new innovation before the average person, however evidence is needed that the innovation work before this category will adopt the innovation. मतलब अगर एविडेंस है उसके, वो काम करेंगे उसके आगे, तो वो क्या करेगा, इस कैटेगरी को अडॉप्ट करेगा। उसके बाद है लेट मेजोरिटी। लेट मेजोरिटी वाले कौन लोग होते हैं? Characterize by those who are sceptical of change and will only adopt an innovation after it has been Generally accepted and adopted by the majority of the population जब बहुत सारे लोग मतलब मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन जो है इस इनोवेशन को अडॉप्ट कर लेती है, तब जो ये लोग हैं देखते देखते मतलब एक दूसरे को देख देख के क्या करते हैं, ये भी अडॉप्ट करना शुरू हो जाते हैं। इन्हें कहते हैं लेट मेजोरिटी। उसके बाद आते हैं लेगार्ड्स। लेगार्ड्स क्या करते हैं, ये बहुत ही ट्रेडिशनल और कंजर्वेटिव होते हैं और ये क्या करते हैं, सबसे लास्ट पे चेंज आता है इनमें, मतलब सब हर तरफ इनोवेशन जो होती है वो चली जाती है, तो सबसे एंड पे आता है और इस इन्हें जो है ना अपील करना, इन्हें अडॉप्ट करना बहुत इनके लिए बहुत मुश्किल होता है। तो नीचे आप ग्राफ देखें तो 2.5 परसेंट होते हैं वो इनोवेटर्स होते हैं, 13.5 परसेंट अर्ली अडॉप्टर होते हैं, उसके बाद 34 परसेंट अर्ली अडॉप्टर्स होते हैं, अर्ली मेजोरिटी होते हैं सॉरी, उसके बाद 34 परसेंट लेट मेजोरिटी होते हैं, उसके बाद लेगार्ड्स होते हैं वो 16 परसेंट होते हैं। नेक्स्ट हम देखें importance of the diffusion of innovation theory. तो डिफ्यूजन ऑफ innovation theory क्या करती है, ये कंज्यूमर का रेट बताती है कि किस रेट के साथ जो एक नया प्रोडक्ट है या नई सर्विस है वो लोगों तक पहुंचा रही है, किस कितने जो लोग हैं वो इसको टच कर रहे हैं, कितने लोग अडॉप्ट कर रहे हैं, ठीक है। इसीलिए जो थ्योरी है वो ये मार्केटर्स की हेल्प करती है अंडरस्टैंड करने में कि किस तरह जो एक ट्रेंड है वो लोगों में चल रहा है। कंपनीज़ की हेल्प करती है कि लोगों के लाइक बताने में कि कितने लोग लाइक कर रहे हैं आपके प्रोडक्ट को और कितने लोग अनलाइक कर रहे हैं कर रहे हैं, इसकी फेलियर, इसकी सक्सेस के बारे में मार्केटर्स को बताती है। तो ये मार्केटर मार्केटर्स होते हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रखती है। By utilizing the diffusion of innovation theory, firms can predict which type of consumer will purchase their product. मतलब ये जो होते हैं वो फर्म उन्हें बताती है कि किस टाइप के कंज्यूमर जो हैं वो आपके प्रोडक्ट जो है ना वो परचेज़ कर रहे हैं, ठीक है।
तो इसका इसे क्रिटिसाइज़ किया गया कि ये lack of attention to the social context के सोशल कंटेक्स्ट पे बहुत कम अटेंशन देती है, इग्नोर कर देती है, सोशल और कल्चरल कंटेक्स्ट को क्या करती है, इग्नोर करती है, सिर्फ इंडिविजुअल पे बहुत ज़्यादा फोकस करती है।
इस तरह उनकी उन्हें लोगों की कैटेगरी का पता चलता है, तो वो उस लिहाज से क्या करते हैं अपनी जो प्रोडक्ट है उसका सक्सेस रेट बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट इसका Criticism है।
उसके बाद over simplification of the innovation adoption process, मतलब कि इसे इसलिए क्रिटिसाइज़ किया गया कि जितना ज़्यादा इसे आसान बताया जाता है कि ये प्रिडिक्टेबल प्रोसेस है, ये उतना ही ज़्यादा कम्प्लेक्स है और अनप्रिडिक्टेबल है, इसे बहुत आसानी से जो है प्रिडिक्ट नहीं किया जा सकता। उसके बाद लिमिटेड एप्लीकेबिलिटी।
इससे मुराद है कि ये बहुत ज़्यादा ना टेक्नोलॉजीज़ पे फोकस करती है, प्रोडक्ट पे फोकस करती है, जो न्यू आइडियाज़ आते हैं, न्यू सोशल मूवमेंट होती है, उन पे फोकस नहीं करती। उसके बाद इसके Criticism में आ जाता है over emphasis on innovation attributes और lack of attention to power dynamics. इसी के साथ हमारी वीडियो ख़त्म होती है और होप्स हो कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।